यह कोईलों को मैं दिखाने की कोशिस कर रही हूं जो कि बहुत सुन्दर डांस कर रही थी थोड़ी देर पहले और आवाजें निकाल रही थी अभी शान्त हो गए हैं तो मैं हूं रजनी स्वाधत करते हूं आपका आज हम बनाने जा रहे हैं पालक का पराथा विद और गैनिक मस्टर्ड ओयल कच्ची घानी का तेल और उसके साथ में लेंगे होममेड पिकल एकदम टेस्टी वाला और गुड़ वाली चाय यह मैंने पालक अपने गार्डन से तोड़ लिया है एकदम क्रिस्पी क्रंची फ्र हिगे हैं humor के लिए बिल्कुल तो ब्रेगफस्श के लिए फफेक्ट चॉइस है यह मैंने दो लिया है वाल्ट तीन बार पानी मैंने मिकाला क्योंकि जड़ों में पस्ति लग जाती है। पत्ते का जो नीचे वाला पॉर्षण होता है मिट्ती लगी जाती है उसमें और इस टाइट नहीं होता, चीचर जीसे बोलते है न, वैसा नहीं होता, एकदम सॉफ्ट होता, आप आवाज सुनेंगे इसकी, एकदम क्रिस्पी आवाज है इस पालक की, क्योंकि अभी-भी टूटा हुआ है ये, और बहुत ही हेल्दी है, मार्किट पे हम जो लाते हैं, उसमें कु डालिए, पानी डालिए, और ये तैया है, और हाँ, अपना हाथ बचा के इसकी चॉपिंग कीजिए, चाकू शाप हो तो उमलियों को थोड़ा बचा लीजिए, और इस तरह से, मुटा मुटा, कोई जरूरी नहीं, आप जैसा भी काट सकते हैं, वैसा काटें, क्योंकि ये पालक है, तो ये बहुत जल्दी जैसे पराठे तवे पे आप डालेंगे, ये बिल्कुल मुलायम हो जाता है, मैं इसकी डंडियों को वेस्ट नहीं करती हूँ, और मुझे लगता है, जादा कुक करने से पालक की, या किसी भी सब्जी की, किसी भी चीज को आप कुक करते है तो उसकी प्रॉपर्टीज मैक्सिमम खतम हो जाती है, तो कुछ लोग उबाल के पालक को पीस के डालते हैं आटे में, पर मुझे पसंद नहीं, मुझे लगता है कि जितना मैं इसको कच्छा रख सकती हूँ, उतना हेल्दी रहेगा, तो मैं इस तरह ऐसे काट के, और कई ब तरनी है, बस आप आटे को इस तरह और हाँ, सबसे अच्छी चीज इसमें होती है, अजवाइन, आप अजवाइन को हाथ में लीजिए, यह लगबग एक चमच, मैंने अजवाइन लीए और इसको हाथों से हतेलियों से रगड के, इससे क्या होता है, थोड़ी सी तूट जा है, मैंने, आप भी कोशिस करें, क्योंकि मैं और गयनिक हेल्दी रेसिपी बता रही है, तो मैं नहीं कहूंगे आप नॉर्मल नमक डाले, तो लाओरी नमक मैंने इसमें डाल दिया है, और थोड़ा थोड़ा पानी लगा के इसको बूंत लेना है, क्यूंकि यह पानी सा छो देखरें, तेड़ा मीडा सा आटा है, मेरे हाथ में आप देखिए, विल्कुल जासे नॉर्मल आटे की जो स्मूथनेस होती हो इसमें नहीं आएगी, थोड़े पराठे, थोड़े से इधर उदर डिजाइन दार निकलेंगे, डिजाइनर पराठे होंगे इन पैक्कि हैं, मैं इनको मोटा बनाती हूँ, मोटा बनाने का कारण यह है, कि यह चो टेड़े मेरे पत्ते दिख रहे हैं, मैं चाहती हूँ यह थोड़े आटे के अंदर होंगे तो जलेंगे कम, बिल्कुल पतला पराठा बनाने से होता क्या है, कि आप तवय पर डालेंगे इसको, तो यह क्रंची से और जले-जले से हो जाते हैं पत्ते क्योंकि बहुती सॉफ्ट नाजो केंगे, तो थोड़े से कोशिस कीजिए, मोटे पराठे बनाने की, और उसमें पालक भी जादा आएगा, और जादा स्पॉयल भी नहीं होता, और यह जो मैं यूज कर रहे हूँ, यह इसका नाम नहीं बताओंगे, अगर आप चाहेंगे तो बना बता दूँगे, क्योंकि मैं इसका प्रमोशन नहीं कर रहे हूँ, तो सर्सो के यह जो कोल्ड प्रेस ओईल है, इसकी पहसान यह है, सर्सो के तेल की, कि आप जब इसको कोप करेंगे तो यह आँखों में नहीं और नहीं इसमें कोई हीक सी आएगी, स्मेल आएगी आपको सर्सो की तेल में जैसे आती है, नॉर्मल जो मार्चित से करीते हैं, तो इसकी सबसे बड़ी पहचान तो पहले एक चोटा पैक मंगवाई है, उसको यूज कीजिए, ना तो हीक आएगी, ना आखों में लगेगा और इसको अगर आप कोई फ्राइंग करते हैं, तो भी सर्सो की तेल की बिल्कुल समेल नहीं आती है, और आप तो जानते हैं कि सर्सो का तेल सबसे जादा हेल्दी होता है, अब आप खाते रहे हैं, बहुत सारे तेल होते हैं, वेजटेबल ओयल ये, वो बहुत अनेल्दी ह तो आप घी उस कीजिए अगर शुद मिलता है या सर्चों का कच्छी घानी का कोल्ड प्रेस्ट ओल जो की लखडी की मिल से तैयार किया जाता है और थोड़ा थोड़ा ओल लगा कि मैं इनको सेख दूली परांटों को ज्यादा ओल नहीं डालती हूँ मैं इन में क्योंकि करता है मस्टर्ड ओल और यह परांटा शायद शर्मा रहा है वीडियो बोल रहा है नहीं बनवाना है मैं कह रही हूँ थोड़ा सा बनवा दो भाई तो यह तैयार हो गया है और मैंने इसको अच्छे से ब्राउन चब लिया है धीमी आग पर जब एक चीज और याद रुख लें उससे पहले दूसरी तरफ पलट दें उसको उससे क्या होता पराठा मुलायम बनता और अच्छे से से सकता है और दूसरी तरफ जब पल्टें तो थोड़ी सी गयस को धीमा कर दीजिए यह ट्रिक होती है तो पराठे आपके बहुत ही सुन्दर बनते दिखने में बिना तो मैं सिर्फ इस वीडियो में ही बताने एक्टोशिस कर रहे हूं कि आप सुबा का जो प्रेटफस्स बनाते हैं उसको खूशिस करें कि वो हेल्दी हो पूरा दिन बच्चे बहार रहते हैं स्कूल कॉलेज जाते हैं स्कूल के बच्चे तो टिफिन की टाइम तक टिफिन बच्चे जाते हैं तो उनके लिए हेल्दी खाना पूरे दिन के लिए चाहिए होता अगर उन्होंने दो पराटे खा लिए मेरा बेटा ऐसे करता है वो जाते जल्दी जल्दी लास मुमेंट पनाएगा और कहेगा ममा जल्दी से पैक कर दो तो मैं उसके लिए यह रोल बना आप जैम लगा सकते हैं अनल्दी है जैम वैसे पर ना लगाए तो ठीक है थूड़ा सा कुछ प्यास टमाटर चाट मसाला डालके सॉस के साथ मैं आप रैप कर सेते हैं इसको और यह मैं इसके लिए रैप करके रख दूँगी वो आयका तो खा कि और भातता हुआ चला जात कि यह भी और गोड़ है और एक उमठा कलर का देख रहे हैं बस बनाने के बाद जब आप कप में चान लें गोड़ पर से मिक्स करें तो चाय फटेगी नहीं बहुत लोग बोलते हैं कि गोड़ की चाय नहीं बनती है फट जाती है तो इस तरह बना लें और यह मेरा होम मेट पिकल है और गनिक और गनिक मैंगो फोल प्रेंस मस्टर्ड ओल इसके साथ मुझे पसंद है तो यह मैं अपने लिए डाल रहे हूं मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यह यहल्दी रेसिपी को जरूर ट्राइ करें और अपने ग्रोब बैग या पैक रखल गाल वीडियो को यह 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 मैंगो यह रजगे यह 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 यह